इन दिनों शहर में मौसम का मिजाज कोई समझ नहीं पा रहा है। जहां नौतपा की तपती धूप से बचने के लिए छाते का इस्तेमाल किया जाना चाहिए था, वहीं अब बारिश से बचने के लिए इस छाते का इस्तेमाल किया जा रहा है। दरअसल इन दिनों नवतपा के बीच भी बारिश का ये हाल है कि तेज हवाओं के साथ ओलावृष्टि होने से शहर में जनजीवन प्रभावित हो रहा है। सोमवार को गरज चमक व तेज हवा के साथ हुई बारिश से शहर में अलग-अलग स्थानों पर डेढ़ दर्जन पेड़ गिर गए।
तपती गर्मी से जूझ रहे उपराजधानी के लोगों को उस समय राहत मिली जब दोपहर में अचानक शहर में जोरदार बारिश हुई। इस दौरान शहर के कई इलाकों में तेज हवाओं के साथ ओलावृष्टि भी हुई। दोपहर में हुई बारिश के कारण जिले का तापमान गिरकर उनचालीस डिग्री हो गया। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में भी इसी तरह की स्थिति बनी रहेगी। सोमवार को नवतपा के चौथे दिन भी nagpur में बारिश हुई। सुबह से ही आसमान में छिटपुट बादल छाए हुए थे, पर बीच-बीच में धूप भी खिलती रही। लेकिन दोपहर करीब तीन बजे के बाद मौसम का मिजाज बदलने लगा। आसमान में बादलों का जमघट लगने लगा। चार बजे के करीब तेज हवाओं के साथ बारिश ने दस्तक दी। उसके बाद कई इलाकों में रुक रुक कर बारिश का दौर शुरू हो गया। शाम तक मौसम में ठंडक घुल गई। बारिश के तापमान में भी गिरावट दर्ज की है। सोमवार को बारिश के साथ आई तेज आंधी के कारण शहर के विभिन्न इलाकों में पेड़ गिरने की घटना भी सामने आई। वर्धा रोड के सोमलवाड़ा पायोनियर रेजिडेंसी पार्क के पास बड़ा पेड़ कार के ऊपर गिर गया। दमकल कर्मी राहत कार्य में लगे हुए थे। गनीमत रही कि किसी भी प्रकार की जान की हानि नहीं हुई। कुछ जगह पेड़ों की शाखाएं कटी पड़ी रही। मनपा अग्निशमन विभाग के अनुसार शहर के करीब बारह क्षेत्रों से पेड़ गिरने की शिकायत दर्ज कराई गई है। INBCN news के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।